नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। एक सुंदर सी मेल हथेली है, आप पुरुष जातक हैं और आपकी हथेली हमारे सामने दिखाई दे रही है। यहाँ पे देखेंगे तो ये जो भाग है इसको हम चंद्रमा कहते हैं। ये मन का कारक है और हमारी हथेली में बैठने वाला ये क्या है, धार्मिक स्थान भी कहते हैं, यात्राएँ भी यहीं से देखी जाती हैं। जल तत्व का मालिक है, सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की क्षमता रखता है। और यहाँ पे जो ये बीच वाला भाग है इसको भाग्य स्थान कहते हैं। ये शनि का पर्वत है, हमारे कर्मों को देखता है और उसके अनुसार हमें फल देता है। क्योंकि ये बात तो फैक्ट है, आप भी जानते हैं और अच्छी तरह से जानते हैं, अगर हम कर्म करेंगे और जिस प्रकार का कर्म करेंगे उसी के अनुसार जीवन में हमें आनंद मिलेगा, धन मिलेगा, उसी के अनुसार हमारा जीवन उच्च किस्म का होगा, उसी के अनुसार हमें जीवन में यश मिलेगा। सारा कुछ हमारे कर्मों पे निर्भर है। तो इसके लिए जो है ये भाग्य स्थान, ये कर्म का क्षेत्र श्रेष्ठ माना जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिएगा, आपकी जो ये करियर और धन की रेखा है इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही है। कहाँ से निकल रही है? ये आपकी निकल रही है चंद्र क्षेत्र से, और कहाँ पे पहुँच रही है? ये आपकी पहुँच रही है भाग्य स्थान पे। स्पष्ट तरीके से कह रही है कि 2025 की शुरुआत से, जी 2025 के शुरुआत से ही आपको बहुत बड़ी सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। मानी आपकी सफलता जबरदस्त रूप में उठनी शुरू हो जाएगी और प्रत्येक दिन आपके हाथों में पैसा आएगा, उस प्रकार की सिचुएशन बनती हुई दिख रही है। प्रत्येक दिन कितना आएगा, अपनी योग्यता और मस्तिष्क शक्ति के जितना आएगा। प्रत्येक दिन आप पैसा कमाएँगे। और अगर आपका वाहन नहीं है तो वाहन का बहुत शानदार सुख आपको प्राप्त होगा, अपने आप रास्ता मिल जाएगा। अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख मिलेगा और अपने व्यापार का बेहतरीन स्थिति का सुख मिलेगा। और ठीक 2025 की शुरुआत से क्या दिखाई दे रहा है? जो धन का मामला है, जो करियर का मामला है, उसमें पूरी तरह से अस्थायित्व तो आना शुरू हो जाएगा, स्टेबिलिटी की ओर आप चले जाएँगे। बड़ी प्रकार की जो सफलता है उसको दिखा रहा है। अब इस चीज को कंफर्म कौन कर रहा है? आपका सूर्य का पर्वत। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे सूर्य में आप देखेंगे तो ये रेखा हल्की हल्की सी दिखाई दे रही है यहाँ पे, ठीक। ये बता रही है कि जो भी काम आप करने जा रहे हैं उसमें आपको बड़ी कामयाबी मिलेगी, आपको यश की प्राप्ति मिले होगी, आपके कार्यों को विस्तार मिलेगा। अब एक रेखा यहाँ से जा रही है इस पे और हृदय रेखा से मिलकर एक बहुत बड़ा त्रिभुज बना रही है। ये त्रिकोण बता रहा है कि देखो सूर्य पर्वत पे जितना बड़ा त्रिकोण होता है ना, उतना बड़ा फल देता है। करियर और धन की रेखा चंद्रमा से निकली और शनि पे पहुँचे तो जो समय मैंने बताया बड़ी सफलता देता है। सूर्य पर इस प्रकार का त्रिकोण हो तो ऐसे व्यक्ति के पास अपने जीवन काल में निश्चित ही गारंटेड होता है ये कि बड़ी गाड़ी और बड़ा घर मिलता ही मिलता है। ये इस चीज को बताता है, लग्जरी है ये ये त्रिकोण, ये सबसे बेहतरीन माना जाता है, सबसे बढ़िया माना जाता है इसको। ये त्रिकोण का निशान व्यक्ति को बुद्धिमान बनाता है। ऐसे जो जातक होते हैं ये कला के पारखी और सिद्धहस्त होते हैं। सूर्य पर्वत पर इस निशान का होना व्यक्ति के धनी होने की निशानी होती है कि आने वाले समय में व्यक्ति धनी होगा और ऐसा व्यक्ति धनाढ्य लोगों की सूची में अपना स्थान बना लेता है। चाहे ये व्यक्ति पैतृक रूप से कितना भी निर्धन हो, आर्थिक संपन्न भी हो, तो भी अपनी प्रतिभा के बल पर अधिक धन और बहुत बड़ी प्रसिद्धि को कमाते हैं। और ये आपकी हथेली में स्पष्ट दिखाई दे रहा है। अब एक चीज और देखिएगा, निश्चित रूप से, ठीक है ना। अब एक चीज और देखिएगा, यहाँ पे एक राजयोग भी बन रहा है। इसके साथ साथ राजयोग जबरदस्त बन रहा है। कैसा बन रहा है देखिएगा, यहाँ पे एक तो देखिएगा आपका जो ये मरकरी का माउंट है, इस पे जो उंगली है ये सीधी खड़ी है, भले ही बनावट थोड़ा अलग है लेकिन सीधी खड़ी है और आपकी जो है इसके पहले पोरवे तक पहुँच रही है। ये बड़ा श्रेष्ठ है। ऐसे व्यक्ति आप प्रैक्टिकल रूप में देखेंगे तो आपको ये व्यापारिक समझ के, व्यापारिक वर्ग के लोग दिखेंगे। अच्छा खासा व्यापारी होता है सब, बढ़िया जिसको कहते हैं।
ऐसा व्यक्ति अगर नौकरी कर रहा हो, चाहे प्राइवेट नौकरी हो, चाहे सरकारी नौकरी हो, अधिकारी होता है। उच्च वर्ग का ऐसा व्यक्ति होता है, श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति होता है। कम्युनिकेशन स्किल्स जबरदस्त रहती है। आपकी भी दिखाई दे रही है कि कम्युनिकेशन स्किल्स के दम पे आप धन कमाएँगे, आप अपनी प्रसिद्धि को कमाएँगे, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स शानदार रहने वाली है। उसके अलावा आपकी व्यापारिक समझ बहुत अच्छी रहने वाली है। अब दूसरी बात है, अपने बलबूते पे, किसी का ऊपर डिपेंड नहीं, स्वयं के बलबूते पे कुछ करने वाला, समाज में कुछ करना है, अपने जीवन में कुछ बहुत बड़ा करना है, ये गुण आपके अंदर बहुत अच्छी स्थिति में है और इसका फायदा आपको जबरदस्त मिलेगा। अब देखिएगा, ये रे, ये उंगली किसी के तरफ झुकी हुई नहीं है, सीधे अपनी ही स्थान पे लंबवत है खड़ी। इसका मतलब है स्वयं उद्यमी तो हैं आप, कुछ ऐसे करने की फितरत में है जिन अच्छे कर्मों के लिए लोग सदैव आपको याद रखें। इस प्रकार का आपका व्यक्तित्व है। अब दूसरी चीज यहाँ पे देखिएगा जरा ध्यान से, आपकी जो ये सूर्य की उंगली है ये झुक रखी है, ये कर्व ले रही है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। इसका मतलब है सूर्य के जो नैसर्गिक गुण है वो भी आपके अंदर जबरदस्त रूप में है। क्या है वो? यश पाने की हमेशा इच्छा बनी हुई है, समाज में मान प्रतिष्ठा पाने की इच्छा बनी हुई है, आगे भी रहेगी। ऐसा कोई कर्म नहीं करेंगे जिससे प्रतिष्ठा गिरे, जिससे यश खत्म हो। ये दिखाई दे रहा है, अच्छी खासी यश प्राप्त करने की इच्छा रहेगी, समाज में मान प्रतिष्ठा पाने की इच्छा बनी हुई है, आगे भी बनी रहेगी और अपने कार्यों में निरंतरता विस्तार करने की इच्छा बनी हुई है, इसका फायदा मिलेगा। क्योंकि मन की जो इच्छा होती है, व्यक्ति ऐसी तड़पन में रहता कि उसको पूरा करता ही करता है। तो कार्यों में विस्तार होगा तो सारी चीजें अच्छी होंगी, ऑटोमेटिक होंगी, शानदार दिखाई दे रही है। अब सूर्य के कारण जीवन में सबसे बड़ा गुण जो एक व्यापारी के अंदर होना चाहिए, एक सफलतम व्यक्ति के अंदर होना चाहिए, वो आपके अंदर जबरदस्त रूप में है। देखिएगा, व्यक्ति के पास कुछ हो ना हो, लेकिन उसके पास अगर ये गुण है जो आपकी हथेली का सूर्य कह रहा है, तो अपने जीवन में शून्य पर भी होगा तो भी सफलता की अंतिम पायदान को छुएगा। और जीवन में सफल नहीं होगा केवल, कीर्ति फैलेगी, व्यक्ति को जानेंगे, किसी न किसी चीज के लिए उसको जाना जाएगा, उसके व्यक्तित्व को जाना जाएगा।
उसके जाने के बाद भी उसका नाम रहेगा, उसकी पीढ़ियाँ उसको याद करेंगी, उसका समाज उसको याद करेगा। ऐसी स्थिति आपकी हथेली में है। क्या है देखो, बड़ी भी दिखा दी मैंने, सूर्य पर्वत पे भी दिखा दिया मैंने। अब देखिए यहाँ पे बृहस्पति का जो उंगली है उससे बहुत बड़ी है, अच्छी खासी मात्रा में है, लेकिन मिडिल फिंगर से बड़ी नहीं है, मिडिल फिंगर से छोटी है। जो गुण इसका है वो है, इसका मतलब है आपके अंदर जो बहुत बड़ी चीज है वो क्या है? वो है रिस्क लेने की ताकत, रिस्क लेने की पावर जबरदस्त है। चीजों में जोखिम उठाने का साहस, जोखिम उठाने की पावर। अब वो पावर ही नहीं है कहीं उस रिस्क लेने में, उस जोखिम उठाने में अगर आप फेल हो गए, नुकसान हो गया और शून्य पे पहुँच गए, तो भी गिरकर उठने की क्षमता जबरदस्त है। ये पावर ईश्वर ने दे रखी है। हिम्मती स्वभाव, ये सबसे बड़ी चीज आपके अंदर मौजूद है और जो नेचुरली है, किसी ने भरा नहीं है, कोई भाषण देने नहीं गया था, ये नेचुरली है। लेकिन एक चीज और है, मिडिल फिंगर भी आपकी झुक रखी है और किसकी तरफ है? सूर्य की उंगली की तरफ। ये बात तो जरूर है, जब बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे, बहुत ज़्यादा परिश्रम करेंगे, तभी जाके चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी, ये भी है। लेकिन देखिएगा ये सही अनुपात में भी खड़ी है। इसका मतलब क्या है कि शनि भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा दे रहा है। क्या अच्छा दे रहा है? आपकी मानसिक क्षमता, उसकी पावर आपके अंदर जबरदस्त रहेगी, उसके साथ साथ आध्यात्मिक क्षमता भी रहेगी। और 2025 की शुरुआत से तो भाग्य का भरपूर साथ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। स्वाभिमानी रहेंगे, विवेकी होंगे, लेकिन औरों की मदद करने की भावना भी रहेगी और औरों की मदद करने वाला व्यक्तित्व भी रहेगा, औरों की मदद भी करेंगे। नॉलेज भी बहुत अच्छी रहने वाली है और भाग्यवान तो रहेंगे। तो इससे बड़ी और क्या चीज़ चाहिए मनुष्य को? कुछ नहीं चाहिए होता है, यही सबसे बड़ी चीज़ है। अब यहाँ पे देखेंगे, ये है आपका गुरु का पर्वत। इसकी उंगली देखिए पूरी तरह से ये भी झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। इसका क्या मतलब है कि धार्मिक भावनाएँ भी आपके अंदर बहुत बड़ी मात्रा में हैं, अभी भी हैं, आगे भी बनी रहेंगी। एक दयावान व्यक्तित्व है आपका, निष्ठुरता, क्रूरता नहीं है, खड़ूसपन नहीं है, एक इंसान की तरह दिखाई दे रहा है चीजें। अब यहाँ पे देखिएगा, आपका अंगूठा देखें तो एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी है। केवल चाह नहीं है, प्रयत्न भी कर रहे हैं और उस प्रयत्न में सफल भी होंगे, हथेली का अंगूठा कह रहा है। अब इसके साथ साथ अन्य चीजें देखें, कुछ ठीक है कुछ नेगेटिव है। जो नेगेटिव है उनका उपाय दूँगा मैं, विधिवत तरीके से करेंगे निश्चित ही फायदा होगा। यहाँ पे अगर हम हृदय की रेखा देखें तो यहाँ से भाग्य रेखा के साथ आगे बढ़ रही है एक साथ मिलके। और क्या कर रहा है यहाँ पे, यहाँ पे जो आपकी इंडेक्स की फिंगर है, जो आपकी मिडिल की फिंगर है, उसके बीच में जा रही है, किसी एक पर्वत पे नहीं जा रही है। इस पे जुपिटर के माउंट का, इस पे शनि के पर्वत का, दोनों का प्रभाव जबरदस्त पड़ रहा है, दोनों का बल आ रहा है इस पे। इसका मतलब है आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी हैं। आपकी सोच इस समय बहुत आगे बढ़ने की हो रही है, सकारात्मक है, बहुत अच्छी बात है। आपकी इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुँचने की हो रही है और इसके लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े करेंगे। इन किन प्रकारेण जो भी आप से हो पाएगा आप करेंगे, ये बता रहा है। आपकी मस्तिष्क की रेखा भी देखें बहुत शानदार है, बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी है आपके अंदर, एक विवेकवान व्यक्तित्व है, हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचते रहते हैं, जीवन काल के लिए योजनाएँ बनाते रहते हैं, कल्पनाएँ भी बहुत ज़्यादा करते हैं आप, प्रायो बहुत ज़्यादा सोचते भी हैं। कभी-कभी तो इस सोच, इस कल्पना के कारण मन भी एकाग्रचित नहीं रहता है। तो थोड़ा सा जो है दिव्य योग ध्यान क्रिया की जरूरत है, वो जरूर करिएगा। जीवन की रेखा देखें तो पूरी तरह से हथेली को पार कर रही है। परिवार के प्रति बहुत ज्यादा समर्पण की भावना आपके अंदर है, बहुत ज्यादा समर्पित हैं आप। और जीवन काल के ठीक 25वें वर्ष की शुरुआत से जीवन भी स्मूथ तरीके से चलता हुआ दिखाई दे रहा है, बहुत स्मूथ तरीके से। अब यहाँ पे देखेंगे एक रेखा इस तरह से जाती हुई दिख रही है। यहाँ पे क्या बना रहा है, एक मछली का आकार, केतु का प्रभाव पड़ रहा है। धार्मिक भावनाएँ भी बहुत बड़ी मात्रा में रहेंगी।
यात्राओं का लाभ भी मिलेगा। और एक बात तो है, जन्म स्थान से दूर क्या करेंगे? अपना मकान बनाएँगे, अपना सब कुछ बना लेंगे। जन्म स्थान में जो है पूर्णतः बसेरा नहीं दिखाई दे रहा है, ये चीज जरूर रहेगी। अब एक चीज यहाँ पे और देख लीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा गैप दिखाई दे रहा है, लेकिन इसका कोई गलत प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब पूछो क्यों नहीं पड़ेगा? क्योंकि यहाँ पे देखेंगे एक रेखा ये है, जीवन की सहयोगी रेखा। तो इस रेखा में, जीवन की रेखा में कोई भी अगर अवगुण होता है तो ये जीवन की सहयोगी रेखा, मंगल की रेखा, उसका हरण करती है। तो इसका मतलब क्या है कि आपके जो पाँच तत्व हैं, आपके जो एलिमेंट हैं, आपकी जो फाइव एलिमेंट हैं, पंचभूत हैं, और आपके जो सातों चक्र हैं, पाँच ज्ञान इंद्रिया, पाँच कर्म इंद्रिया, उनके अनुसार आपके इष्ट देव हनुमान जी हैं। संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमंत बीरा, किसी प्रकार का संकट हो काट लेते हैं। और इस लकीर की वजह से आने वाले समय में जब भाग्योदय की स्थिति दिखाई दे रही है, समय मैंने बता दिया है, आपको दूसरों का सहयोग भी बहुत अच्छे रूप में मिलने वाला है। जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर है, इसका अनुभव करेंगे। दूसरा ये लकीर बता रही है, आप में बड़ी गजब की प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि के आप मालिक हैं, आपके अंदर सोचने समझने की शक्ति भी विशेष रूप से प्रभु ने दी है। और ऐसा भी शानदार व्यक्तित्व उभर कर आएगा कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। आपका व्यक्तित्व भी इस मंगल की लकीर की वजह से अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशील रहेगा, प्रभावित करेगा जीवन को। अब यहाँ पे देखिएगा, करियर और धन की रेखा के बारे में हमने बता दिया है। जीवन काल में अब यहाँ पे शानदार स्थिति में देखें, ये बता रहा है कि देखिएगा पचासवें वर्ष के बाद भी आप देखेंगे तो मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग दिखाई दे रहे हैं। ठीक पैंतालीस से और पचपनवें वर्ष के बीच में, ठीक पैंतालीस से पचपनवें वर्ष के बीच में मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग है। और यहाँ पे डमरू भी बन रहा है आपके द्वारा। अगर आप चाहेंगे तो धार्मिक, जिसको कहते कहते हैं धर्मशाला या मंदिर, उनका भी आपके हाथों द्वारा निर्माण होगा, जबरदस्त रूप में होगा, स्पष्ट दिखाई दे रहा है। और छठी इंद्री भी पचपनवें के बाद खुलती हुई दिख रही है। कल क्या घटित होने वाला है इसका आभास जबरदस्त रूप में होगा, ये भी दिखाई दे रहा है। सब कुछ जबरदस्त है। अब थोड़ा सा कुछ चीजें नेगेटिव है, उनकी ओर भी चलते हैं।
यहाँ पे देखेंगे तो आपकी हथेली में इधर देखें तो जालनुमा बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ये वर्तमान समय को बता रहा है कि थोड़ा सा संघर्ष भी बढ़ रहा है और आपका जो उलझन की स्थिति है, जो कन्फ्यूज़न की स्थिति है, जो दुविधा की स्थिति है, वो भी घर कर रही है। और आपके अंदर जो निर्णय लेने की ताकत है, पावर है, उसको ये छीण कर रही है। दूसरा, कहीं ना कहीं आपकी जो आर्थिक स्थिति है, आर्थिक सेहत है, उसको ये कमज़ोर करने की कोशिश कर रही है। आपको कहीं ना कहीं दरिद्रता की ओर ले जाती हुई दिखाई दे रही है वर्तमान में। तीसरा, इसका असर आपके स्वास्थ्य पे पड़ रहा है, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, इसका असर कहीं ना कहीं पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। चौथा, इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे पड़ रहा है। जिस प्रकार का रिश्तों का मैनेजमेंट होना चाहिए, जिस प्रकार से रिश्तों में समरसता होनी चाहिए या फायदा होना चाहिए, वो उस प्रकार से नहीं है। पांचवा, इसका प्रभाव आपके डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे पड़ रहा है। कहीं नहीं, कहीं ना कहीं कार्य आपके अनुरूप उस विस्तार को जन्म नहीं दे पा रहे हैं जो होना चाहिए। तो इसके लिए एक वनस्पति स्नान मैं आपको दे रहा हूं। आप देखिएगा, मैं यहाँ पे तीन चीजें दूंगा आपको। एक तो आपको दूंगा दिव्य सूर्य क्रिया, दिव्य योग ध्यान क्रिया और वनस्पति स्नान और सूर्य की उपासना। क्यों? क्योंकि आपके सूर्य में बहुत गजब का साइन है जिसका मैंने विवरण किया है और उसको पुष्ट करना बहुत जरूरी है। वो अगर पुष्ट होता है तो निश्चित ही व्यक्ति या तो करोड़पति बनता है या तो उसके समकक्ष पहुंच जाता है। तो ये चीज आपके लिए बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार की लकीरें यहाँ जाती हुई दिखाई दे रही है स्पष्ट तरीके से। इसका मतलब है कि जीवन में जो है, एक तो आयु बहुत अच्छी रहेगी, दूसरी सफलता जबरदस्त मिलेगी और व्यवसाय कर रहे होंगे तो विशेष तरक्की है। बोलने के ढंग के कारण भी जीवन में जबरदस्त धन कमाएंगे, लेकिन एक कमी जरूर रहेगी। अगर एक बार पेट का रोग पकड़ ले या मानसिक चिंता थोड़ी सी भी उभर जाए तो वो बड़ा रूप लेती है। तो इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया एक जरूर करते रहें। दूसरा, पानी का सेवन ज़्यादा करें और खाना खाने के बाद अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो गुड़ का सेवन जरूर करें। बाकी और भी रेखाएं हैं वो तो लेकिन उसमें आती हैं। अब दो रेखाएं आपके मणिबंध में है।
किसी का सहारा की जरूरत नहीं है और न किसी की उम्मीद रखें। स्वयं की मेहनत, स्वयं के परिश्रम से ही आप श्रेष्ठ सफलता को अर्जित करेंगे। हाँ, थोड़ा प्रारंभिक दौर निश्चित तौर पे संघर्ष में रहा ही रहा होगा, चाहे आप उसको नकारें चाहे माने, लेकिन ये बता रहा है उस संघर्ष ने ऐसी सीख दे रखी है कि हर सुख को पाएँगे भी, हर सुख का भोग भी करेंगे, लेकिन अभी कुछ समय तक कोई ना कोई चिंता भी बनी रहेगी। और ये ढाई वर्ष का जो समय है हल्की चिंता को भी दे रहा है, चाहे कितनी भी प्रसिद्धि हासिल कर ले, सफलता हासिल कर ले, लेकिन कोई ना कोई चिंता जरूर बनी रहेगी। अंगूठे के नीचे का भाग देखें तो ये शुक्र का पर्वत है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या है, ये रेखाएँ उभर गई है, तो वर्तमान में थोड़ा मानसिक परेशानियाँ देता हुआ दिख रहा है। किसी चीज को लेके चिंता भी कर रहे हैं, सोच भी रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी आपकी दृष्टि से देखें तो पूर्णता नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। आने वाले समय में शुक्र के कारण पारिवारिक सुख या पारिवारिक सपोर्ट मिलता रहेगा। दोनों मंगल देखें, मंगल बहुत अच्छा है आपका, पराक्रम अति विशिष्ट प्रकार का है, बहुत अच्छा रहने वाला है और एनर्जेटिक स्वभाव आपका बना रहेगा। देव गुरु बृहस्पति शनि की तरफ ज्यादा झुक रहे हैं। परिवार को लेके कुछ चिंताएँ लगभग दो से ढाई वर्ष तक बनी रह सकती है, कोई ना कोई चिंता चाहे बे मतलब की हो, लेकिन बनी रहेगी। और थोड़ी सी कभी-कभी समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है इन ढाई वर्षों के बीच में, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। अभी ये थोड़ा साधारण अवस्था में आ रहे हैं और इस समय ये आपके अंदर भी साधारणता देने की कोशिश कर रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आर्थिक रूप से ठीक-ठाक रहने की संभावना है। यश प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह बना रहेगा, इस और ये इशारा कर रहा है। शनि का पर्वत देखें तो सुबह उठने में थोड़ी सी परेशानी हो सकती है, आलस्य ज़्यादा आ सकता है और कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ शनि देता हुआ दिख रहा है। सूर्य अच्छी स्थिति में आ रहा है, आने वाले समय में अच्छे फल देगा। बुध पे देखें लगातार रेखाएँ ऊपर की ओर जाती हुई दिखाई दे रही है, सेवा भाव बहुत अच्छा रहेगा। जीवन के अंतिम क्षण तक अपने हाथ का पैसा अपने पास रहेगा। व्यापार की समझ बहुत अच्छी रहने वाली है और व्यापार कर रहे होंगे तो बहुत बड़ा सफलता, बड़ा लाभ मिलने वाला दिखाई दे रहा है।
चंद्रमा की स्थिति देखें, चंद्रमा आपका बहुत अच्छा है, इसमें कोई संक शंका नहीं है। मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूती देता हुआ दिख रहा है। कॉन्फिडेंस लेवल एकाएक बहुत अच्छा रहने वाला है। शरीर में किसी प्रकार की अगर कोई समस्या हो भी तो भी चंद्रमा की वजह से मन अच्छा रहेगा। और चंद्रमा जिसका भी मजबूत होता है तो निश्चित ही पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ऐसे लोगों का ठीक रहता है, आपका भी अच्छा रहेगा। हार्मोनल सिस्टम भी धीरे धीरे बहुत मजबूत होता हुआ दिखाई दे रहा है। क्रिएटिविटी बढ़ रही है आपकी क्रिएटिविटी, और कहीं ना कहीं सकारात्मक सोच बढ़ेगी, छल कपट से दूर रहेंगे। थोड़ा सा एक चीज़ का ध्यान रखें, जल क्षेत्र से थोड़ा दूरी बनाए रखें, आपके लिए बहुत सुंदर रहेगा। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके भेज रहा हूँ, ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ। करने की कोशिश करें, निश्चित ही लाभ की प्राप्ति होगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।